पढ़ते हुए अगर आजू ना जाए तो आज से लिखना बन जीवन संगनी धरम पत्नी की विदाई अगर पत्नी है तो दुनिया में सब कुछ है राजा की तरह जीने और आज दुनिया में आपका सिर उचा रखने के लिए अपनी पत्नी का सुक्रिया कीजिए आपकी सविदा अशविदा आपके बिना कारण के क्रोध को शमालती है आपकी पत्नी तुमारे सुक से सुखी है और तुमारे दुख से दुखी है आप रववार को देर से बिस्तर पर रहते हैं लेकिन इसका कोई रववार या तियोहार नहीं होता है चाय लाओ, पानी लाओ, खाना लाओ, ये ऐसा है और वो ऐसा है कब अक्कल आईई तुम्हें ऐसे ताने मारते हैं उसके बाद बुद्धी है उसके पास बुद्धी है और केवल उसी के कारण तो आप जीवित हैं बरना दुनिया में आपको कोई भी नहीं पूछेगा अब जरा इस इस्तिती की सिर्फ कल पना करें तोस्तों नमस्कार मैं हूं आपका अपना दोस्त सर remarkably सारस्वत और आप सुनगे हैं सिद्धी सारस्वत ब्रजवासि की कहानिया दोस्तो आज की ये कहानी आपके लिए बहुत ही महत्पूर है कहानी को पूरा सुनिएगा, कहानी अच्छी लगे तो कहानी को लायक कर देना दोस्तो कहानी सुरू करने से पहले आफ से एक छोटा सा अन्रोध है अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं पहली बार कहानी सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन ज़रूर दबा ले जिससे हमारी हर वीडियो आप तक आसानी से पहुंचती रहे और मेरा होसला बढ़ता रहे तो चलिए अपनी कहानी की ओर एक दिन पत्नी अचानक रात को गुजर जाती है घर में रोने की आवाज आ रही है पत्नी का अंतिन दर्सन चल रहा था उस वक्त पत्नी की आत्मा जात जाते जो कह रही है उसका बर्णन कर रहा हूँ अपने पती से बोलती है मैं अभी जा रही हूँ अब फिर कवी नहीं मिलेंगे मैं जा रही हूँ जिस दिन साधी के फेरे लिये थे उस बक्त साथ साथ जीएंगे ऐसा वचिंदिया था पर अचानक अकेले जाना पड़ेगा ये मुझे को पता नहीं था मुझे जाने दो अपने आंगन में अपना सरी छोड़ कर जा रही हूँ अपने पती को बोलती हुई रो रही है और बिछड़ते हुए अपने पती से बोलती है बहुत दर्द हो रहा है मुझे लेकिन मैं मजबूर हूँ अब मैं जा रही हूँ मेरा मन नहीं मान रहा पर देखो इन्हें चुप कराओं मैं ऐसा नहीं देख सकती और उनको दिलहसा भी नहीं दे सकती हूं पोता बावा करके रो रहा है उसे शान्त करो बिलकुल ध्यान नहीं दे रहे हैं आप हाँ और आप भी मन को मजबूत कर लो और बिलकुल डीले नहो अब मुझे जाने दो अभी बेटी ससराल से आईगी और मेरा म्रत सरीर देखकर बहुत रोईगी तब उसे समालना और शान्त करना और आप भी बिलकुल नहीं रोना हम मुझे जाने दो जिसका जन्म हुआ है उसकी मरती निश्यत है जो भी इस दुनिया में आया है वो यहां से उपर गया है धीरे धीरे मुझे भूल जाना मुझे बहुत याद नहीं करना और इस जीवन में फिर से काम में डोप जाना हम मेरे बिना जीने की आदत चल्दी से डाल लेना क्योंकि मुझे जाने दो आपने इस जीवन में मेरा कहा कभी नहीं माना है आप जिद छोड़कर ब्यवहार में बिनम्र रहना अब जिद छोड़कर अपने ब्यवहार में बिनम्र रहना आपको अकेला छोड़कर जाते मुझे बहुत चिंता हो रही है लेकिन मैं मजबूर हूँ मु गुसानी हो जाएगी सुबह उठते ही दवा लेना कभी मत भूलना चाय अगर आपको देर से मिलती है तो बहु पर गुसा मत करना अब मैं नहीं हूं यह समझ कर जीना सीख लेना और मुझे अब जाने दो बेटा और बहु कुछ बोले तो चुप-चाप सुन लेना कभी गुस गुसानी करना हमेशा मुस्क्रात रहना कभी उदास नहीं होना एक पत्नी अपने पती से ऐसी बाते करते हुए बिदाई ले रही है अपने बेटे के बेटे के साथ खेलना अपने दोस्तों के साथ समय विताना अब थोड़ा धार्मिक जीवन जिये थाकि जीवन को स्वयमि किया जा सके अगर मेरी याद आई तो चुप के रो लेना लेकिन कभी कभजोर नहीं होना मेरा रुमाल कहा है मेरी चावी कहा है अब ऐसे चलाना नहीं और याद रखने की आद़ ढाल लेना सुबह और सामने में तरूस से दवा लेते रहना अगर वहू भूल जाए तो सामने से याद कर लेना यू भी खाने को मिल जाए प्यार से खा लेना और कभी गुस्सा नहीं करना मेरी अनुपस्तिती खलेगी परंतु कमजोर नहीं होना बढ़ापी की छड़ी भूलना नहीं और धीरे धीरे चलना यद बीमार हो गए और सेबा करना पशंद नहीं आएगा साम को विस्तर पर जाने से पहले एक लोटा पानी मांग लेना प्यास लगे तभी पी लेना अगर आपको रात को उठना पड़े तो अन्धेरे में कुछ लगे नहीं उसका ध्यान जरूर लखना सादी के बाद हम बहुत प्यार से साथ रहे हैं परवार में फूल जैसे बच्ची दिये हैं अब उस फूलों की सुगन्द मुझे तु नहीं मिलेगी पर मुझे अब जाना होगा उठो सुबह हो गई है अब ऐसा कोई नहीं कहेगा अब अपने आप उठने की आद़ डाल लेना किसी की बतिक्षा नहीं करना और हाँ एक बात तुम से छुपाई है मुझे माफ कर देना आपको बिना बताए बाजू की पोस्ट आपिस में बचत खाता खुलवा कर 14 लाक रुपे जमा किये हैं मेरी दादी ने से खाया था एक एक रुप्या जमा करके कोने में रख दिया इसमें से पांच पांच लाक बहु और बेटी को दे देना और अपने खाते में चार लाक रखना अपने लिए हम मुझे जाने दो भबागवान की बच्ति और पूज़ा करना कभी मत भोलना और फिर हम कभी दे ही मिलेंगे मुझे मुझे कोई भी गलती हुई हो तो मुझे माफ कदेना मुझे जाने दो मुझे जाने दो तो यह कहानी आपको कैसी लगी comment box में जरूर बताईएगा अगर कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को like करके share जरूर कर देना